अस्सलाम वालेकुम viewers, this is Nama's Kitchen and vlog. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, ये हमारा फैसलाबाद जाने का अचानक से प्लान बन गया था क्योंकि सिस्टर की तबीयत ठीक नहीं थी और झटपट से हमने तैयारी कर ली थी और पैकिंग वगैरह हो चुकी थी। वो मुझसे जो है काफ़ी शरारतों में लगे हुए थे और देखा आपने बैग के साथ गिर भी गए थे। और यहाँ हस्बैंड मुझे बिठाने जा रहे थे, हमने जाना था बिलाल डाइवो पे। तो हम लोग जो है घर से रेडी हो गए थे तकरीबन। हमारा प्लान था कि दो ढाई बजे वाला टाइम जो है ना मुझे मिल जाए, लेकिन हम घर पे काफ़ी ज़्यादा लेट हो गए थे। यहाँ मुझसे ज़िद कर रहा था क्योंकि हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं बिलाल डाइवो पे। रास्ते में मैंने शूट नहीं किया क्योंकि हमारी बाइक जो है वो एज़ यूजुअल पंक्चर हो गई, जिसकी वजह से लेट हो गए थे। और मैंने सब सवा तीन बजे, साढ़े तीन बजे का टाइम लिया था ताकि फ्रंट पे मुझे सीट मिल जाए और मुझसे भी इरीटेट ना हो और हम इजीली जो है ना पहुँच जाएँ। तो यहाँ पे हम लोग वेट कर रहे थे, बल्कि गाड़ी जो है हमारी लग चुकी थी, तो हमने कहा कि हम खुद ही वहाँ पे चले जाते हैं क्योंकि बाहर मुझसे काफ़ी ज़्यादा मुझे तंग कर रहा था। और यहाँ पे हम लोगों ने अपना सामान वगैरह रखवा दिया था और मैं गाड़ी में बैठ चुकी थी और मोहम्मद मुसब को साथ लेके, क्योंकि बाबा ने ड्रॉप करके चले जाना था और इसने मेरे साथ जाना था। और ये सफ़र में कभी तो इजीली कर लेता है, लेकिन नॉर्मली ये बहुत तंग करता है। हमने जो बुकिंग करवाई थी ये बिज़नेस क्लास था और काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स थी और कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। माशाल्लाह से गाड़ी भी साफ़ सुथरी थी और क्या नाम है, वैसे भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना गाड़ी फ्री थी। पैसेंजर्स इतने ज़्यादा नहीं थे इसमें क्योंकि इसका रेंट भी नॉर्मल रूटीन से जो है ना वो ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे हम लोग जो है ना वो बैठ चुके हैं, वो सबके बाबा ने बिठा दिया था और वो उन्हें मैंने कहा था कि आप ऊपर ना आएँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फिर तंग करता है। तो मैं इसको अपने साथ लेके बैठ गई थी और बाहर ये बाबा को देख रहा था, चीज़ों के साथ इधर उधर बस लगा हुआ था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सफ़र जो तकरीबन स्टार्ट होने वाला था। पाँच दस मिनट में जो है ना गाड़ी जो है ना वो हमारी चल पड़नी थी। और यहाँ पे मुसब जो है जनाब इधर उधर देख रहा था क्योंकि अकेले एक दो तीन दफ़ा पहले भी मैं जा चुकी हूँ। और यहाँ पे हमारी हमारा सफ़र जो है वो स्टार्ट हो चुका है। और मौसम भी बस ठीक था उन दिनों में जब मैं गई थी और व्लॉग बहुत ज़्यादा मेरे लेट हो जाते हैं। यहाँ पे हम लोग जो हैं मोटरवे पे जो है वो आ चुके थे। मोटरवे का सफ़र जो है वो काफ़ी आरामदेह और पुरसकून होता है और सफ़र का पता भी नहीं चलता और इंसान जो है ना जो घंटों का सफ़र होता है वो जहाँ चार पाँच घंटे लगने वहाँ दो घंटों में इंसान जो है ना वो ईज़िली पहुँच जाता है।
सफ़र हमारा काफ़ी आरामदेह था और यहाँ पे मुझसे भी कोशिश करी थी मैं इसको कि सुला दूँ फीडर वगैरह इसने पी लिया था। और यहाँ पे हम फैसलाबाद के दूध में इंटर हो चुके हैं, छोटी बड़ी इंडस्ट्रीज़ आपको नज़र आ रही हैं। जैसे इंडस्ट्री स्टार्ट होती है तो इसका मतलब है कि फैसलाबाद जो है वो स्टार्ट हो चुका है। और ये तकरीबन हमें दो घंटे और पंद्रह मिनट पहले लगते थे, लेकिन अब मोस्टली गाड़ियाँ जब से ये कुछ पीछे हादसे वगैरह हुए जिनकी वजह से उन्होंने टाइम थोड़ा बहुत बढ़ा दिया था। तकरीबन दो घंटे और ढाई घंटे का जो है ना ये सफ़र हो गया था। पंद्रह बीस मिनट हमारे एक्स्ट्रा जो है ना इसमें और ऐड हो गए थे। पहले हम लोग दो घंटे और पंद्रह मिनट में हम लोग पहुँच जाते थे। और यहाँ पे हम तकरीबन फैसलाबाद इंटर हो गए और अड्डे पे पहुँचने वाले थे। तो मुझसे भी उठ गए थे। जब तक ये चीज़ें खा रहा था, बस मूड इसका फ्रेश था और ख़ामोश था। असल में जाने का मकसद भी यही था क्योंकि सिस्टर की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी और उसको ऑपरेट का डॉक्टर ने बोला था उसके पित्ते में पथरी की वजह से। तो उसके कुछ चेकअप्स वगैरह होने थे अस्थमा की वजह से उसका काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम था। अब जाके देखते हैं कि ऐसा क्या होता है। अभी तो उन्होंने डॉक्टर ने ऑपरेट के लिए बुला लिया और हमें इमरजेंसी जाना पड़ा था। विद इन अ डे ही हम लोगों ने तैयारी कर ली थी, कोई प्री प्लान नहीं था। तो यहाँ पे तकरीबन हम लोग जो है ना अब उतरने वाले, मैंने किसी को भी नहीं बुलाया था, मैंने खुद ही जाना था यहाँ से घर तक के लिए भी, क्योंकि कोई इतना मुश्किल नहीं है, उतरते ही ऑटोज़ वगैरह इजीली मिल जाते हैं और आराम से हम लोग जो है ना घर पहुँच जाते हैं। और मेरे पास सामान कुछ ज़्यादा नहीं था, अगर सामान ज़्यादा होता तो मैं छोटे को बुला लेती। तो बस हम पहुँचने ये को टर्मिनल है, यहाँ पे थोड़ी देर के लिए जो है गाड़ी रुकती है और जिन पैसेंजर्स ने उतरना होता है वो चले जाते हैं। और हमने यहाँ पे नहीं उतरना था, हमने जीटीएस उतरना था। तो ये लाल अहमर वालों का हलाल I think travel कुछ इस तरह लिखा हुआ था। तो यहाँ पे हम लोग नहीं उतरे थे क्योंकि यहाँ पे मोस्टली वैसे पैसेंजर्स उतर जाते हैं और हम लोग जो है ना आगे की तरफ रवाना हो चुके थे। यहाँ से तकरीबन पंद्रह बीस मिनट का रास्ता और रहता था हमारा। तो बस मैंने किसी को भी ख़ास नहीं बुलाया था क्योंकि मैंने आपको बताया कि रास्ते में वहाँ से इजीली ऑटो वगैरह मिल जाता है, इस वजह से मैंने किसी को भी परेशान नहीं किया। और वैसे भी सिस्टर खुद ठीक नहीं थी तो किसी ने लेने का आना था, छोटा जो जॉब वगैरह पे आजकल जा रहा था, तो इस वजह से। तो यहाँ पे हम तकरीबन जो है जीटीएस पहुँच पहुँच चुके हैं तकरीबन। और मम्मी मुझसे की चीज़ें वगैरह मैंने समेट ली थी, ख़ास तौर पे उसके फीडर्स और ये वो मैंने सामान नीचे उतार के रख लिया था। और एक बैग तो वैसे ही नीचे पड़ा हुआ था और दूसरा बैग मेरे पास था, तो मुझ सबको लेके मैं खड़ी थी। यहाँ पे ऑटोज़ वाले आ रहे थे बार बार पूछने के लिए, तो मैंने यहाँ से ऑटो जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव जो है वो हो रहा था, तो मैंने कहा मैं बाहर से ले लेती हूँ थोड़ा सा जाके, लेकिन यहाँ पे बात हो गई थी मेरी ऑटो वाले से, तो फिर हम लोग जो है ना घर के लिए जो है ना रवाना हो चुके थे।
यहाँ पे मोहम्मद मुसब जो है ना, अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इतना इसने मुझे परेशान इस दफ़ा सफ़र में नहीं किया। अदरवाइज़ ये अक्सर ही सफ़र में वॉमिट और इसकी तबीयत ख़राब हो जाती है और इस दफ़ा मैंने इसको फ़ीडर वगैरह नहीं दिया रास्ते में ताकि मैं किसी भी परेशानी से जो है ना वो दो चार ना हूँ। यहाँ हम घर के लिए रवाना हो गए थे, यहाँ से सिर्फ़ दस पंद्रह मिनट का रास्ता है जहाँ सिस्टर मेरी रहती हैं। तो हम लोग घर के लिए रवाना हो चुके थे। इसके साथ ही व्यूवर्स, आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और ताकि मेरी आने वाली वीडियो जो है ना वो आपको इन टाइम मिल जाए। आते तो व्लॉग लेट ही हैं लेकिन इन टाइम आपको मिल जाए। और तकरीबन तकरीबन मैं घर के करीब पहुंच चुकी थी, तकरीबन मैंने फ़ोन भी कर दिया था ताकि नीचे आके सामान वगैरह मेरे साथ उठा के ऊपर ले जाएं। और यहाँ पे जो है मैं पहुंच चुकी हूँ और मैंने ऊपर कह दिया था कि आ जाएं और हम पहुंच चुके हैं। मोहम्मद मुसब को मैंने अपने साथ खड़ा कर लिया क्योंकि मेन रोड है साथ ही, तो इसलिए वो परेशान हाल सा खड़ा है कि ये क्या हम किधर पहुंच चुके हैं। <laughs> और क्या नाम है, साथ में मेरे पास आके खड़ा हो गया था और मैं रहान का वेट कर रही थी क्योंकि बच्चे बहुत खुश होते हैं, वो बहुत खुश था कि मोहम्मद मुसब जो है ना आ चुका है। तो इसके साथ ही व्यूवर्स अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। भांजा आ गया था सामान लेने के लिए नीचे, तो अब हम ऊपर जा रहे थे। नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह हाजिर होंगे और सिस्टर की अपडेट देंगे कि उसके बारे में डॉक्टर ने क्या बताया और अब नेक्स्ट जो है क्या होने वाला है। आपके अल्लाह हाफिज़।